पिछले कई समय से सांसदों की सब्सिडी खत्म करने की उठ रही मांग जल्द ही पूरी हो सकती है। खबर है कि संसद की कैंटीन में सांसदों को मिलने वाली सब्सिडी अब खत्म हो सकती है। इसके साथ ही संसद की कैंटीन में भी सांसदों को खाना सस्ता नहीं मिलेगा। सांसदों को खाने की लागत के हिसाब से ही पैसा देना होगा। इसको लेकर अधिकतर पार्टियों में एक मत हो गया है। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला के सुझाव के बाद business एडवाइजरी कमेटी ने इस मुद्दे पर चर्चा की थी, जिसमें सभी पार्टियों ने इस मसले पर सहमति जताई है। यदि संसद की कैंटीन से सांसदों को मिलने वाली सब्सिडी खत्म कर दी जाती है तो इससे सालाना 17 करोड़ रुपए की बचत होगी। गौरतलब है कि इस मांग को काफ़ी दिनों से उठाया जा रहा था कि टैक्स पेयर के पैसों पर सांसद सस्ता खाना खाते हैं। हाल ही में जब जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में छात्र हॉस्टल की फीस बढ़ोतरी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे, तब भी उन्होंने इस तर्क को सामने रखा था। छात्रों ने मांग की थी कि जब पढ़ाई में सब्सिडी नहीं मिलती है तो फिर सांसदों को खाने में सब्सिडी क्यों मिलती है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.